नमस्कार। शेक्सपियर के नाटक Macbeth के सेकंड एक्ट का फोर्थ सीन आज हम पढ़ेंगे। छोटा सा सीन है, फोर्टी लाइंस का। आ, ये आउटसाइड मैकबेथ्स कैसल, Macbeth के किले के बाहर का दृश्य है। Enter Ross and an old man, Ross और एक बूढ़ा आदमी प्रवेश करते हैं। ओल्ड मैन, बूढ़ा आदमी कहता है, three score and ten, three इसको एक स्कोर में होते हैं बीस, तो थ्री स्कोर में हो गए साठ, और एंड टेन उसमें दस और मिला दिए तो हो गए सत्तर। तो three score and ten I can remember well, मैं अच्छे से याद रख सकता हूँ, यानी सत्तर साल का समय, यानी सत्तर साल की याददाश्त मेरी है, मुझे अच्छे से याद है पिछले सत्तर साल की घटनाएँ। Within the volume of which, within माने अंदर, the volume of which उस अवधि के, यानी सत्तर साल की अवधि के दौरान, which time I have seen, मैंने देखा है, आवर्स घंटे या समय, ड्रेडफुल भयानक, एंड थिंग्स स्ट्रेंज, थिंग्स चीज़ें, स्ट्रेंज मीन्स विचित्र, तो मैंने भयानक समय और विचित्र चीज़ें देखी हैं। बट this सोर नाइट, लेकिन दिस ये, सोर मीन्स भयानक, नाइट रात, लेकिन ये भयानक रात हैज़ ट्रिफल्ड, ट्रिफल माने तुच्छ बना देना, बौना कर देना, छोटा कर देना, तो इस भयानक रात ने बौना कर दिया है, तुच्छ कर दिया है फॉर्मर नोइंग्स, जो मेरी पिछली यादें हैं या पिछली जितनी घटनाएं मुझे ज्ञात हैं उन सबको आज की इस भयानक रात ने छोटा कर दिया है। रॉस, आह गुड फादर, अरे महानुभाव, ये गुड फादर अच्छे पिताजी, ये उसके वास्तव में पिताजी नहीं हैं, लेकिन जैसे सम्मान स्वरूप कह देते हैं ना, किसी को भी माताजी बोल देते हैं, पिताजी तो वैसे कम ही बोलते हैं हमारे यहाँ, लेकिन कोई बुजुर्ग महिला होती है तो उनको माताजी बोल देते हैं। तो वैसे ही रॉस कह रहा है आह गुड फादर, अरे भले बुजुर्गवार, दाउ सीएस्ट, आप देख रहे हैं, the heavens Akash, as troubled इतना परेशान है, विद मैंस एक्ट मनुष्य के कार्यों से, threaten his bloody stage, threaten माने धमकी देना, हिज उसकी यानी कि मनुष्य की, ब्लडी माने खूनी और स्टेज माने रंगमंच। तो ये जो दुनिया है वो एक रंगमंच की तरह है, यहाँ हम लोग आते हैं, अपना पार्ट, अपनी भूमिका अदा करते हैं और फिर चले जाते हैं, इसलिए दुनिया को स्टेज कहा जाता है, रंगमंच कहा जाता है। तो जो आकाश है, जो ईश्वर है, जो देवता हैं, वो धमकी दे रहे हैं इस खूनी रंगमंच को, क्योंकि वो परेशान हैं, वो नाराज हैं मनुष्य के कार्यों से।
बाय द क्लॉक, घड़ी के हिसाब से टिज डे, ये दिन है। एंड येट, और फिर भी डार्क नाइट, अंधेरी रात, स्ट्रेंगल्स, गला घोंट रही है द ट्रैवलिंग लैंप, चलती हुई मशाल का। तो ये चलती हुई ट्रैवलिंग लैंप किसको कहा है? सूरज को। तो रात ने सूरज का गला घोंट रखा है। It is night's predominance, it is ये है, यानी ये जो वक्त चल रहा है इसमें नाइट्स यानी रात की प्रिडोमिनेंस यानी उसका शासन है। और द डेज शेम, या फिर दिन अपने आप में शर्मा रहा है। दैट के डार्कनेस अंधेरा does the face of earth, जमीन के चेहरे को एंटूम माने ढक ले रहा है। जो अंधेरा है, टूम होती है कब्र, एंटूम मीन्स अपने आप में उसने ढक लिया है रात के अंधेरे ने, किसको? धरती के चेहरे को। वेन जबकि लिविंग लाइट जीती जागती रोशनी को शुड किस इट, इसको चूमना चाहिए, यानी धरती का जो चेहरा है उसको दिन की रोशनी के द्वारा चूमा जाना चाहिए। उस वक्त जो अंधेरा है उसने उस चेहरे को ढक रखा है, यानी दिन के समय भी ऐसा लग रहा है जैसे रात हो। Old man, it is unnatural, ये बड़ा अप्राकृतिक है, अस्वाभाविक है। इवन लाइक द डीड, उसी कार्य की तरह दैट्स डन, जो कि किया गया है, यानी डंकन की हत्या जैसे अस्वाभाविक है, अप्राकृतिक है, वैसे ही ये जो मौसम है, ये जो वातावरण है, वैसे ही वो भी अस्वाभाविक है। ऑन ट्यूसडे लास्ट, पिछले मंगलवार को, अ फाल्कन, फाल्कन होता है जो बाज कह सकते हैं, बाज होता है, तो एक बाज टावरिंग मीन्स उड़ते हुए ऊंचाई पर, in her pride of place, अपने प्राइड होता है गर्व, प्लेस स्थान होता है, तो उसका जो गर्व का स्थान है, बाज बहुत ऊंचा उड़ान भरता है, बहुत ऊपर उड़ता है, तो वहाँ जब वो उड़ रहा था बाज, प्लेस वॉज, ये वॉर गलत छप गया है, was by a mousing owl. Mousing owl means चूहों का शिकार करने वाला उल्लू। उल्लू क्या है? चूहे का शिकार करता है, उनको खा जाता है मारकर। तो एक चूहों का शिकार करने वाले उल्लू के द्वारा उस बाज को हॉक्ड माने आक्रमण किया गया, हॉक्ड एट एंड किल्ड, और मार डाला गया। ये तो बड़ी गजब की बात है। बाज उल्लू को मार सकता है, लेकिन उल्लू बाज को मार दे, ये तो बहुत ही अजीब बात है। अब यहाँ पर एक आपको अगर एक्सप्लेनेशन के लिए आए तो आपको क्या करना है, ये बताना है कि यहाँ पर जो उल्लू है वो है Macbeth और बाज है यहाँ पर डंकन। तो Macbeth क्योंकि आर्मी का जनरल है, सैनिक है तो उसको दूसरे सैनिकों को मारना चाहिए या छोटे लोगों को मारना चाहिए वही उसका काम है दूसरे सैनिकों को मारना। लेकिन उसने डंकन को मार डाला, जैसे कि एक उल्लू ने बाज को मार डाला हो। तो ये एनालॉजी है एक तरीके से, ये आप इसको एक्सप्लेन करेंगे, बताएँगे कि यहाँ एक एनालॉजी है। रॉस जवाब देता है एंड डंकन्स हॉर्सेस और डंकन के जो घोड़े थे a thing most strange and certain वो अ थिंग ऐसी चीज़ें हैं यानी जो घोड़े हैं वो ऐसे प्राणी हैं मोस्ट उन्होंने मोस्ट स्ट्रेंज बड़ी अजीब एंड सर्टेन और बड़ी निश्चित सी, वैसे तो अनसर्टेन ज़्यादा यहाँ सही रहेगा। मोस्ट स्ट्रेंज एंड सर्टेन तो बड़ी अजीब सी और बड़ी अनिश्चित सी बात हुई। ब्यूटियस एंड स्विफ्ट जो घोड़े हैं डंकन के, वो ब्यूटियस मीन्स खूबसूरत हैं एंड स्विफ्ट और बड़े तेज हैं। The minions of their race minion माने सर्वश्रेष्ठ नमूने ऑफ their race अपनी प्रजाति के, यानी सर्वश्रेष्ठ तरीके के वो घोड़े हैं। अचानक क्या हुआ? टर्न्ड वाइल्ड जंगली हो गए इन नेचर अपने स्वभाव में, अपने व्यवहार में। ब्रोक their stalls उन्होंने स्टॉल्स का मतलब यहाँ रस्सियाँ हो सकता है और अस्तबल भी हो सकता है। तो उन्होंने अपनी रस्सियाँ तोड़ डाली फ्लंग आउट और भाग गए। कंटेंडिंग अवहेलना करते हुए अगेंस्ट खिलाफ ओबीडियंस मीन्स आज्ञा पालन की। यानी वो अपने जो अस्तबल के जो रखवाले होते हैं, ग्रूम बोला जाता है उनको तो उनकी आज्ञा मानते हैं, लेकिन कल तो उनकी आज्ञा की अवहेलना की कंटेंडिंग माने विद्रोह किया उन्होंने अगेंस्ट ओबीडियंस यानी आज्ञा पालन के खिलाफ, यानी अपने रखवालों की, अस्तबल के रखवालों की उन्होंने कोई बात नहीं सुनी। As they would make war with mankind as जैसे कि they would make war वो युद्ध करना चाह रहे हों विद मैनकाइंड मनुष्यों से, ऐसा व्यवहार था उनका। Old man 'tis said they eat each other ये भी कहा जाता है कि घोड़ों ने एक दूसरे को खाया। रॉस they did so हाँ उन्होंने ऐसा किया। To the amazement of mine eyes मेरी आँखों, आँखें आश्चर्यचकित रह गईं, फटी की फटी रह गईं। टू the amazement माने आश्चर्य ऑफ माइन आईज मेरी आँखों का तो मतलब मेरी आँखें आश्चर्य से फटी रह गईं। That looked upon it यानी दैट माने जिन आँखों ने लुक्ड देखा अपॉन it इस दृश्य को।
Here comes the good Macduff, यहाँ अच्छे मैकडफ आ रहे हैं। एंटर मैकडफ, मैकडफ प्रवेश करते हैं। ये then of five है Macduff. How goes the world sir now, हाँ तो श्रीमान जी संसार कैसा चल रहा है, क्या हाल चल रहा है, क्या स्थिति चल रही है, मैकडफ से पूछता है Ross. Macduff, why see you not, तो क्या तुमको दिखाई नहीं दे रहा कैसी चल रही है स्थिति। Ross, is it known who did this more than bloody deed, is it known, क्या ये पता चला, who did किसने किया, this more than bloody deed यानी खून से भी ज़्यादा खूनी ये जो कार्य है डंकन की हत्या का, किसने किया। मैकडफ, दोज उन्हीं लोगों ने, that Macbeth हैथ स्लेन, जो जिनको कि Macbeth ने मार डाला। रॉस, अलास the day, हाय कितना बुरा दिन है। What good could they pretend, यानी इस हत्या से उनको क्या अच्छा मिला, what good क्या अच्छा, could they pretend यानी वो सोच सकते हैं डंकन की हत्या करके उनको क्या अच्छा मिला, क्या लाभ मिला, क्या फ़ायदा मिला। मैकडफ, दे वर सबॉन्ड, उनको सबॉन्ड माने उनको रिश्वत दी गई थी, यानी किसी और ने मरवाया था। मेलकम एंड डोनलबेन, ये दोनों बेटे डंकन के, the Kings to sons, राजा के दोनों बेटे, आर स्टोलन अवे, चोरी से चले गए हैं, एंड फ्लेड और भाग गए हैं। Which puts upon them, जिससे कि उनके ऊपर होता है सस्पिशन, संदेह, ऑफ the deed, इस कार्य का। ऐसा लगता है कि उन्होंने ही जल्दी से जल्दी राजा बनने के लिए अपने पिता को मरवा दिया क्योंकि वो चोरी से भाग गए हैं। रॉस, अगेंस्ट नेचर स्टिल, ये भी प्रकृति के खिलाफ, अगेंस्ट खिलाफ, नेचर प्रकृति के, स्टिल और भी ज़्यादा, तो ये बात तो और भी प्रकृति के खिलाफ है। थ्रिफ्टलेस एम्बिशन, थ्रिफ्टलेस मतलब आ, बिल्कुल मितव्ययता न करने वाली, यानी बिल्कुल भी कुछ भी बचाकर न रखने वाली। एम्बिशन महत्वाकांक्षा, यानी आप इसको बेवकूफ़ महत्वाकांक्षा बोल सकते हैं, मूर्खतापूर्ण महत्वाकांक्षा बोल सकते हैं थ्रिफ्टलेस को। That wilt raven up, well wilt माने will, Raven up माने अटैक, आक्रमण करेगी, खा जाएगी। तो ये तो बड़ी मूर्खतापूर्ण महत्वाकांक्षा है जो कि खा जाएगी। Thine own life means, thine means तुम्हारे, ओन खुद के, लाइफ मीन्स जीवन के, मीन्स संसाधन। तो जो अपने खुद के ही जीवन के संसाधन यानी कि अपने ही पिता को खा गई ये महत्वाकांक्षा, ये तो बड़ी मूर्खतापूर्ण महत्वाकांक्षा है।
Then it is most like, then तो it is most like ये ज़्यादा सब सर्वाधिक यही संभव है, ऐसा ही होगा। The sovereignty के राजशाही या राजमुकुट will fall upon Macbeth, Macbeth के ऊपर गिरेगा यानी Macbeth के सिर पर रखा जाएगा मुकुट। Macduff, he is already name, उसका तो पहले ही नाम ले दिया गया है, यानी पहले ही राजशाही के लिए उसे चुन लिया गया है। एंड गॉन टू स्कॉन, और वो स्कॉन गया है टू बी इन्वेस्टेड, यानी राज्याभिषेक के लिए, राजमुकुट पहनने के लिए। Ross, where is Duncan's body, Duncan का शरीर यानी डेड बॉडी, उनकी, उनका शव कहाँ है? Macduff, carried to Colmekill, Colmekill एक जगह है जहाँ पर जो कि कब्रिस्तान है, तो वहाँ पर ले जाया गया है। The sacred यानी पवित्र स्टोर हाउस यानी कब्रगाह ऑफ his predecessors, उसके पूर्वजों की यानी डंकन के पूर्वजों की कब्रगाह है। एंड गार्जियन और रखवाला है वो जगह ऑफ their bones, उनकी हड्डियों का। Ross, will you come, will you to Scone, क्या तुम स्कॉन जाओगे यानी Macbeth का राज्याभिषेक देखने जाओगे? मैकडफ, नो कजिन, नहीं भाई मैं नहीं जाऊंगा। I will to fife, मैं तो फाइफ जाऊंगा। मैंने आपको पहले ही बताया कि वो then of fife है, तो अगर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में ये पूछा जा सकता है, इनको याद रखिएगा, मैकडफ then of fife है। रॉस, वेल ठीक है, I will थिदर, मैं तो उधर जाऊंगा। मैकडफ, वेल ठीक है, may you see things well done there, ईश्वर करे, ये जो मे वाली होते हैं इस तरीके से, तो वहाँ ईश्वर से प्रार्थना की जाती है, ये ऑप्टेटिव सेंटेंसेस कहलाते हैं। May you see things well done, ईश्वर करे तुम वहाँ पर आ, सब कुछ अच्छा होते हुए देखो, वेल डन there. Adieu, अलविदा। लेस्ट कहीं ऐसा ना हो, आर ओल्ड रोब्स, हमारे पुराने कपड़े, सिट इजियर, ज़्यादा फिट आए, then are new, हमारे नए कपड़ों से। तो पुराने कपड़े हमारे नए कपड़ों से ज़्यादा फिट आए का मतलब क्या हुआ कि जो नया राजा है वो हमारे लिए पुराने राजा से ज़्यादा बुरा साबित ना हो। ऐसा ना हो कि हम ये सोचें कि डंकन ज़्यादा अच्छा राजा था और Macbeth उससे कम अच्छा राजा है। तो ईश्वर करे सब कुछ अच्छा हो आने वाले समय में। रॉस, फेयरवेल फादर, अलविदा महानुभाव, वो बूढ़े आदमी को कह रहा है, अलविदा महानुभाव। ओल्ड मैन, गॉड्स बेनिसन, ईश्वर का आशीर्वाद, गो विद you, तुम्हारे साथ रहे, एंड विद those, और उन सब के साथ रहे, That would make good, जो कि अच्छा बनाएँगे ऑफ़ बैड, बुरे को, जो बुरे को अच्छे में परिवर्तित करें, ऐसे सब लोगों के साथ ईश्वर का आशीर्वाद रहे। And friend of foes, foes होते हैं शत्रु, फ्रेंड होते हैं मित्र, तो जो दुश्मनों को भी दोस्त बनाए ऐसे व्यक्ति के साथ ईश्वर का आशीर्वाद बना रहे। और एक्सियंट, ये लोग चले जाते हैं। ये सीन यहाँ समाप्त होता है। एक्ट सेकंड भी यहाँ समाप्त होता है। अगले वीडियो में हम एक्ट थर्ड का सीन फर्स्ट करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।